अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब ठीक होंगे। Welcome to another video. ये वीडियो मैंने कल की बनाई हुई है, लेकिन मेरा शदीद मूड ऑफ था, इसलिए मैंने इसको ना इसको वॉइस ओवर किया ना एडिट किया। वजह मैं आपको बताती हूँ। अच्छा जी, आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ अफोर्डेबल जो लिप लाइनर हैं, जो क्रेयॉन्स हैं, हमारी लोकल कंपनीज़ जो पाकिस्तानी कंपनीज़ हैं उसके शेयर करूँगी। बिकॉज़ मेरी तो लिपस्टिक सब नहीं बचती, बच्चे तोड़ देते हैं, Maryam को बहुत इंटरेस्ट है, ईमान को बहुत इंटरेस्ट है हमारे मेकअप में। तो अब जी हम लोग पेंसिल और क्रेयॉन पे शिफ्ट हो गई हैं। अगर तोड़ भी देते हैं तो शॉप करने के बाद फिर वैसी हो जाती है, लिपस्टिक टूट जाए तो वो फिर वैसी नहीं हो सकती। अब जी ये रिवाज यूके का जो है मैंने शार्पनर ले लिया है। ये बारीक वाली जो पेंसिल है उसके लिए भी है और क्रेयॉन जो है उसके लिए भी है। ये कॉस्मेटिक शॉप से ही मिल जाएगा, तकरीबन डेढ़ सौ और दो सौ के दरमियान दरमियान आप लोगों को ये वाला शार्पनर मिल जाएगा, वरना आप बच्चों वाले शार्पनर से भी कर सकते हैं, कोई ऐसा मसला नहीं है। अच्छा, अब मैं साथ साथ swatches दिखा दूंगी। अब इतनी सारी हैं कि मुझे याद नहीं रहेगा बताना साथ साथ, तो मैं इसको लिख दूंगी, इसके नंबर्स लिख दूंगी। अगर आप लोगों का कोई चक्कर लगे, कुछ पसंद आए, जो कि बहुत कम आएगा पसंद क्योंकि नेगेटिव कमेंट्स ज़्यादा होंगे, तो अगर कुछ अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ आप लोग नंबर नोट कर लें, स्क्रीनशॉट ले लें और आप ले सकते हैं। तो ये वाली जो है ये रिवाज की है, ये बहुत प्यारा पर्पल शेड है और बहुत क्रीमी है, बहुत जो सॉफ्ट सा कर देती है आपके लिप्स को, कोई आपके लिप्स को ड्राई नहीं करती। तो जी ये भी बहुत अच्छी है, काफ़ी अरसे से मैं यूज़ कर रही हूँ इसको। उसके बाद जी ये स्वीट फेस की जो हैं पेंसिल्स हैं, ये भी बहुत अच्छी हैं, बहुत रीज़नेबल हैं, वन फिफ्टी वन सिक्सटी की आपको लोकल मार्केट से मिल जाएगी। अच्छा जी, ये जो स्वीट फेस का ट्वेंटी नाइन नंबर है, ये आप बेस या मेकअप के बगैर यूज़ नहीं कर सकते। ये बहुत वो न्यूड शेड्स की तरफ चला जाता है, न्यूड पिंक सा ब्राउनिश सा टोन है इसका, ठीक है। तो ये वाला तो आम रूटीन के लिए नहीं है। गर्मियों में ब्राइट कलर, समर्स के लिए हम जब ड्रेसेस लेते हैं तो वो भी ब्राइट कलर्स के लेते हैं, तो ब्राइट कलर्स की ही लिपस्टिक अच्छी लगती हैं। अगर आपकी स्किन टोन ज़रा फेयर है तो आप पे तो हर तरह का सूट कर सकता है, लेकिन अगर आप लोगों की जो नॉर्मल स्किन टोन होती है तो उस पर तो फिर ब्राइट कलर ही अच्छे लगते हैं, वरना अगर हम न्यूड शेड लगा लें तो ऐसे लगता है कि पता नहीं कितने दिनों से बीमार हैं। लिपस्टिक में ब्राइट कलर यूज़ करने से एकदम से फ्रेश सी लुक आ जाती है, जबकि न्यूड को कैरी करना आना आना चाहिए आपको कि आपने अगर न्यूड शेड अप्लाई किया हुआ है तो उसको आपने किस तरह कैरी किया हुआ है, किस तरह के ड्रेस के साथ उसको आपने लगाया हुआ है। तो जी ये काफ़ी टेक्निक्स हैं जो टाइम के साथ साथ टाइम के साथ साथ आपकी पर्सनैलिटी ग्रूम होती जाती है, आपको चीज़ों का पता चलता जाता है कि क्या किस तरह यूज़ करना है। सीख के कोई भी नहीं आता, सभी लोग यहाँ दुनिया में रहकर सीखते हैं और बेहतर से बेहतर होते जाते हैं। तो जी मेरा मूड किस लिए ऑफ था? मेरा मूड इसलिए ऑफ था कि मैंने ईद का ड्रेस जो है वो लाइमलाइट से ऑर्डर किया हुआ था, मेरा ऑर्डर कैंसिल हो गया और उन्होंने मुझे कोई मेल नहीं की। कल मैंने छः से सात दिन बाद उन्हें कॉल की कि मेरा ऑर्डर अभी तक नहीं आया, तो उन्होंने बताया कि आपका तो ऑर्डर कैंसिल हो चुका है। तो उस पर मेरा सारा दिन बर्बाद हो गया, सारी शाम बर्बाद हो गई, डिप्रेशन और बुरा हाल। खैर फिर अब मैंने एक और ऑर्डर कर तो दिया है, लेट्स सी आता है या नहीं आता, या फिर पता नहीं अब क्या होगा ईद के ड्रेस का। अच्छा जी, इनमें जो बारीक वाली पेंसिल है, जैसे हम आम पेंसिल यूज़ करते हैं, उसकी प्राइस आपको 80 से 100 के दरमियान मिल जाएगी आपको। और जो क्रेयॉन्स हैं वो 150 से 200 250 तक मिल जाएंगी, जबकि लिपस्टिक्स जो हैं वो आजकल स्टार्ट ही 450 से हो रही हैं और उसके बाद आपको हज़ारों में चली जाती हैं लिपस्टिक्स। अब ये वीडियो मैंने ऐसे ही नहीं बना दी कि मैं मार्केट से लाई हूँ तो मैंने उठा के बना दिया। आप इनके साइज़ और इनकी शेप्स चेक कर सकते हैं कि ये यूज़ हुई हुई हैं, काफ़ी अरसे से हम लोग इनको यूज़ कर रही हैं। तो ये जी काफ़ी क्रीमी है, आपके लिप्स को ब्लैक नहीं करती, आपके लिप्स को पैची नहीं करती, ड्राई नहीं करती। अगर आप ट्राई करना चाहते हैं तो एक दफ़ा पहले एक परचेज़ करके ट्राई कर लें, अगर आपको अच्छा लगे इसका फार्मूला तो फिर आप लोग परचेज़ कर सकते हैं। सारे जो शेड्स हैं वो नंबर के साथ हैं, सारे ब्राइट कलर्स हैं, पर्पल, पिंक, रेड और रस्ट कलर, इनका मिक्सचर है। कैमरा अच्छे से कैप्चर कर रहा है, यहाँ आप बताने की ज़रूरत नहीं है, मतलब इनकी तारीफ़ें करने की ज़रूरत नहीं है। सारे मैंने switches दिखा दिए हैं, लगा के दिखा दिए हैं और कितनी आसानी से अप्लाई हो रही है, कितने मुलायम तरीके से बाजू पे कोई मुझे ज़ोर नहीं लगाना पड़ रहा। पहले एक टाइम था जब पेंसिल बहुत हार्ड और गंदी टाइप की होती थी कि आपको लिप्स को आउटलाइन करते हुए काफ़ी देर लग जाती थी, लेकिन अब ऐसा नहीं है। इनका फार्मूला भी बिल्कुल लिपस्टिक की तरह बहुत ही स्मूथ और क्रीमी सा है। अच्छा, अब इन सारे crayons और सारी पेंसिल्स पे लिखा हुआ है कि ये साथ साथ आई पेंसिल भी हैं। अगर आप अपने ड्रेस के साथ मैच करके इनको एज अ काजल यूज़ करना चाहें तो भी आप कर सकते हैं, अगर आप इनको लाइनर के तौर पे यूज़ करना चाहें तो भी कर सकते हैं। बहुत स्मूथ हैं, बहुत सॉफ्ट हैं, तो आप इनको आँख में आराम से यूज़ कर सकते हैं, कोई आँख में नुकसान नहीं पहुंचाएंगे। ये वाइट वाली तो मैं अक्सर यूज़ करती हूँ। वाइट आई जो पेंसिल है वो लगाने से आपकी जो आँख एकदम से बड़ी बड़ी सी लगने लगती है। अगर आपकी छोटी आँख है तो आप ब्लैक की जगह वाइट पेंसिल यूज़ करके देखें, बहुत अच्छा सा इफ़ेक्ट आ जाएगा आपके मेकअप को, एकदम से ना चार चांद लग जाएंगे। अच्छा जी, यहाँ साथ साथ आप लोग ये इनके लिप लाइनर्स के, लिप पेंसिल्स के swatches देखते जाएं और साथ साथ मैं आप लोगों के साथ एक बात शेयर करने लगी हूँ। मेरी बहुत सी फ्रेंड्स हैं जो मुझसे पूछती हैं कि आपके सब्सक्राइबर कैसे कंप्लीट हो गए, आपका वॉच टाइम कैसे पूरा हो गया। तो जी मैं एक तो मुझे चार से पाँच माह हो गए हैं, मैं डेली वीडियो पोस्ट कर रही थी। जो काम मुसलसल किया जाए उसमें अल्लाह ताला भी मदद कर देते हैं। मेहनत जब मुसलसल हो रही हो तो उसमें कामयाबी मिल ही जाती है। दूसरी बात यह है कि जी व्लॉगिंग जो है वो स्टार्टिंग से नहीं आपका चैनल चलता, बिकॉज़ आपको लोग नहीं जानते। सबसे पहले आपको कुछ मेहनत करनी पड़ती है, कुछ चीज़ों के रिव्यूज़ करें, कुछ फेमस जगह के बारे में बात करें, इस तरह करें। अगर आप पहले दिन कैमरा उठा के कहेंगे ना कि मैं भिंडी या कद्दू पका रही हूँ तो कोई भी नहीं देखेगा, क्योंकि ना हम में इंटरेस्ट है किसी को और ना ही भिंडी और कद्दू में इंटरेस्ट है। तो पहले आप मेहनत करें, आपको लोग जानने लग जाएं, उसके बाद आप अगर व्लॉगिंग करेंगे, जैसे हम अक्सर सुनते हैं जी फ़लाँ का स्लोमो जो है वो ही वायरल हो गया, तो उसकी पिछली वीडियोस भी देखें वो कितने सालों से मेहनत कर रहा है, लोग उसको जानते थे तो ही उसका स्लोमो वायरल हुआ है, अदरवाइज़ हम भी स्लोमो बना के डाल देंगे तो हम वायरल नहीं हो सकते। तो जी सबसे पहले तो मेहनत है, फिर डेली आपका काम है। YouTube एक कंपनी है, हम उसके एम्प्लॉय हैं, हम डेली काम करेंगे तो ही youtube हमें बूस्ट देगा। तो क्योंकि जी अगर आप डेली काम कर रहे हैं, youtube को पता चल रहा है कि ये बंदा अपने काम के साथ सीरियस है, तो ही वो आपकी वीडियो को उसके इंप्रेशंस आगे लोगों तक भेजेगा और आप वायरल हो सकते हैं। उसके बाद जी जब भी आपने काम स्टार्ट करना है सबसे पहले सर्चेबल टॉपिक पे, जैसे अब ये ईद का टाइम चल रहा है, लोग शॉपिंग को, लोग कॉस्मेटिक्स को सर्च कर रहे हैं, तो इस तरह की वीडियोस आपकी वायरल होती हैं। सर्चेबल टॉपिक्स पे काम करें, फिर लोग आपको जानने लग जाएंगे। फिर अगर आप व्लॉगिंग की तरफ आएंगे तो वो आपके व्लॉग्स में भी इंटरेस्टेड होंगे, अदरवाइज़ पहले दिन कोई भी आपके व्लॉग में इंटरेस्टेड नहीं होगा। सबसे मेन बात, प्लीज़ जब भी चैनल बनवाएं अपने रिश्तेदारों से मत सब्सक्राइब करवाएं, उनको कोई इंटरेस्ट नहीं है हमारी ज़िंदगी में। हाँ, जब आप थोड़े से कामयाब हो जाएंगे फिर वो ये देखने ज़रूर आएंगे कि चल क्या रहा है, अदरवाइज़ कोई भी आपको कामयाब होता नहीं देख सकता। अच्छा जी, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें। और लास्ट में टिप है, अगर आपका शॉर्पनर जो है वो कॉस्मेटिक्स वाला है तो उसको साफ़ करके रखना है, वरना ये इतना गंदा हो जाएगा कि आपसे दोबारा साफ़ ही नहीं होगा। क्योंकि ये पेंसिल बहुत सॉफ्ट है और ये क्रियॉन्स जो हैं फिर इनका कचरा जो है बीच में जमा हो हो के हो हो के ये एक किस्म का ब्लॉक हो जाएगा और दोबारा आपके लिए बहुत मुश्किल हो जाएगी। चलें जी, अब अपनी दुआओं में याद रखें। और जी अगर चैनल बनाना है तो वीडियो का सबसे पहले टॉपिक सर्चेबल हो, दूसरा मेहनत हो, डेली वीडियो हो, एसईओ अच्छी हो, तभी आप लोग कामयाब हो सकते हैं। ओके जी, अल्लाह हाफिज़, bye bye.